नमस्कार दोस्तों, मेरे इस चैनल में आप सबका स्वागत है। Mumbai Kolkata Expressway देखते हैं किस तरीके से रूट रहेगा। क्या डायरेक्ट बन रहा है जैसे दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे बन रहा है? नहीं। चलिए हम देखते हैं कि छोटे-छोटे स्लॉट में ये डिवाइड है, छोटे-छोटे पैच हैं ये, किस तरीके से हम मुंबई से Kolkata में भी एक्सप्रेसवे का यूज़ कर पाएंगे। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं NAGPUR से मुंबई समृद्धि महामार्ग, मुंबई से Gondia भविष्य में बनने वाला एक्सप्रेसवे, Gondia से Raipur नॉर्मल नेशनल हाईवे, उसी तरीके से Raipur से Bilaspur अच्छा सा सिक्स लेन का नेशनल हाईवे, फोर लेन का नेशनल हाईवे और Bilaspur से DHANBAD नया एक्सप्रेसवे जिस पे काम चल रहा है वो आपको Ranchi तक ले जाएगा और Ranchi पे मिलेगा आपका Varanasi Kolkata Expressway. तो इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट मतलब समझ लीजिए सेवेंटी परसेंट एक्सप्रेसवे का उपयोग करते हुए आप सेवेंटी से अस्सी परसेंट का उपयोग करते हुए आप एक्सप्रेसवे का यूज़ कर सकते हैं। समय देखिए कितना बचेगा। तो इस तरीके से ये प्लानिंग है और महज एक दो साल में आप ये सारे एक्सप्रेसवे को कंप्लीट होता हुआ देखेंगे। ऑलरेडी अगर हम इस पैच में देखें तो मुंबई NAGPUR समृद्धि महामार्ग ये ऑलरेडी पहले से कंप्लीट हो चुका है। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी जानकारी भरा लगा होगा। चैनल पे पहली बार पहुंच रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो अगर अच्छा लगा है वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले। तो चलिए मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में।